Hello friends, educational fact channel में आपका स्वागत है। हाजिर है एक बार फिर आज आपके लिए एक नई अपडेट को लेके। तो आज जो हम अभी बात करने वाले हैं वो है आपका joait817, जिसकी आपकी आज हियरिंग थी। पहले हमने आपको अपडेट दे दी है कि जो उसका केस है आज हाई कोर्ट में लगा है और उस केस को डिस्पोज ऑफ कर दिया गया है। तो मैंने उस टाइम ये भी कहा था कि जैसे ही इसकी ऑफिस ऑर्डर की जो कॉपी है वो निकल के आएगी वो मैं आपके साथ ज़रूर एक बार साझा करूंगा। तो वही लेके मैं एक बार फिर आपके सामने हाजिर हुआ हूँ। इसमें क्या कुछ लिखा है ये हम बात करेंगे। तो फिलहाल जो ये केस है वो तो डिस्पोज ऑफ कर दिया गया है, लेकिन जो ऑर्डर हुए हैं इसमें वो हम देख लेते हैं। तो पहले तो ये आपका यहाँ पे एडवोकेट वगैरह रिस्पोंडेंट और जो भी है उनके बारे में दिया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये ऑर्डर हुए हैं। यहाँ पे आप लिखा देख सकते हैं this petition coming on for order this day, this court pass the following. ये ऑर्डर हुए हैं, नीचे हम देखेंगे इसमें perusal of reply filed on behalf of respondent number एक और दो as well as instructions placed on record today during the course of hearing reveal that the government has taken a conscious decision to implement the direction issued by the court in para चौंतीस on the of the judgment. तो इसमें जो पैरा चौंतीस की जो बात हुई है, पैरा चौंतीस में क्या था वो हम बाद में बात करेंगे। फिलहाल ये देखते देख लेते हैं। नंबर टू में इसमें लिखा है in view of this nothing survival survives in the present petition and the same of accordingly disposed of. तो इसे डिस्पोज्ड ऑफ कर दिया गया है जो ये केस चल रहा था। दूसरा तीसरे नंबर पे ये कहा गया है pending miscellaneous applications if any also stand disopped. अगर कोई पेंडिंग डिस जो मिसलिनियस एप्लीकेशंस है अगर कोई छूट गई है इसके रिगार्डिंग तो उसे भी डिस्पोज ऑफ कर दिया गया है। फिलहाल सीधा सीधा इसमें ये कहा गया है कि इस केस को डिस्पोज ऑफ किया गया है। फिलहाल इसमें जो पैरा नंबर चौंतीस की ये बात की गई है यहाँ पे, तो पैरा नंबर चौंतीस की अगर मैं बात करूँ तो इसमें ये लिखा गया था जो पहले एक ऑर्डर हुए थे उसमें पैरा नंबर चौंतीस में ये कहा गया था कि जो आठ सौ सत्रह की जो भर्ती है वो जो नए आर एन पी रूल जो दो हज़ार बीस में बने थे उसके अकॉर्डिंग होगी, लेकिन वो होगी आपकी तेरह सौ सैंतीस पदों पे, मतलब जो आठ सौ सत्रह पोस्ट कोड के जो पद है उस पर ही होगी। अगर इसमें कोई पाँच सौ छप्पन के पद ऐड हुए हैं तो उस पर पाँच सौ छप्पन के ही बेस पे उसमें भर्ती होगी या फिर उस पर जो स्टे है वो लगा रहेगा, लेकिन बाकी जो इसमें आठ सौ सत्रह के पद है उसको कंटिन्यू कर दिया जाएगा। तो इसमें जो पाँच सौ छप्पन के बताए जा रहे हैं जो पाँच सौ तीस पद, फिलहाल इसे होल्ड में रखा जाएगा क्योंकि इसका जो फैसला है वो आपका सुप्रीम कोर्ट से होना है। और सुप्रीम कोर्ट की जो आप में जुलाई में हियरिंग है, कब ग्यारह बारह तारीख को इसकी हियरिंग है, तो ये तभी आपका क्लियर हो पाएगा कि ये जो बाकी पद है वो आठ सौ सत्रह में जाएंगे या पाँच सौ छप्पन में जाएंगे। इसके रिगार्डिंग तो क्लैरिफिकेशन नहीं हुई है, लेकिन जो आज ये डिस्पोज ऑफ हुआ है उसमें इतना क्लियर हो गया है कि जो आपकी ये तेरह सौ सैंतीस जो पद है जो आपके आठ सौ सत्रह के हैं पूरे पूरे, इसमें इसमें कोई अब कोई भी इस समय किसी तरह का कोई भी ऑब्जेक्शन नहीं हो सकता है और इस भर्ती को इस भर्ती को पूरा किया जा सकता है। इसका रिजल्ट आपको जल्द से जल्द अब देखने को मिल जाएगा क्योंकि इन पदों पे किसी तरह की कोई रोक नहीं है। रोक है तो वो है आपकी पाँच सौ तीस पदों पे जो आपके पाँच सौ छप्पन के हैं। अब जैसे ही इस पर कोई ऑर्डर आता है, ये फिलहाल उससे पहले तो मुश्किल ही है सॉल्व होना क्योंकि जो सुप्रीम कोर्ट का इसमें ऑर्डर बहुत ही ज़रूरी है पाँच सौ तीस पदों के लिए, जो जब वो आ जाएगा नेक्स्ट मंथ आपको ज़रूर ये देखने को मिल जाएगा क्योंकि ये केस अब ज़्यादा नहीं खींचेगा, तो अगले मंथ आपको ये भी सॉल्व होता दिख जाएगा। तो फिलहाल आज के लिए तो यही था, यही ऑर्डर हुए है इसमें, बाकी इसमें कोई कुछ नहीं है। नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पे इतने ही है।
तो फिलहाल सीधा सीधा ये है कि जो ये हाई कोर्ट में केस था वो सॉल्व हो चुका है। अब सुप्रीम कोर्ट का जो केस है वो आपको नेक्स्ट मंथ सॉल्व होता दिख जाएगा और जो आपकी आठ सौ सत्रह की भर्ती है वो भी पूरी होती नजर आ जाएगी। तो ये कुछ आज की खास अपडेट थी। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो। मिलते हैं अगले अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय।